रेडियम एक रेडियो एक्टिव तत्व है, रेडियम का रसाइनिक चिन आर ए है, इसका परमानू संख्या 88 है, रेडियम एक रसाइनिक तत्व है, यह एक धातू है जो पी से हुए नमक के समान होती है, यह पिर्थवी पर बहुत कम मात्रा में पाई जाती है रेडियम की खोज पियरे क्यूरी और मेरी क्यूरी ने 1898 में की थी रेडियम धातू का निर्मान 1910 में हुआ था रेडियम अंधेरे में चमकता है यह निरंतर प्रकाश देते हुए भी ने तो जलता है ने गलता है प्रकाश की क्रिया के बावजूद इसके भार में कोई कमी नहीं होती रेडियम को छूने पर भी किसी प्रकार का उश्मा का एहसास नहीं होता रेडियम गर्म ना होने पर भी सदा चमकता रहता है वैग्यानिकों के अनुसार शुद रेडियम से लगभग सोलह सो वर्ष तक लगातार प्रकाश निकलता रहता है तत्पस्चात खीन होकर लगभग दो हजार वर्ष बाद यह शीशे में बदल जाता है मानव ने अब तक जितने धात्वों का पता लगाया है उसमें रेडियम सबसे रहस्य मई है रेडियम कैंसर जैसे असाध्य है रोगों में इलाज के लिए सहायक है रेडियम के प्रियोग में यदि सावधानी नहीं बढ़ती जाए तो यह मानव के लिए विनाशकारी होता है माना जाता है कि रेडियम की खोज सरुपिर्थम फ्रांस के वैग्यानिक वैके रिल ने 1896 में की थी रेडियम का उप्योग घडियों उनके डायलों एवं रिफ्लेक्टर में किया जाता है रेडियम प्राप्त करने का कारिया अतियंत स्रम फूर होता है तथा खर्चिला होता है इसके निर्माण के लिए सरुपिर्थम यूरेनियम ऑक्साइड की जरूरत होती है जो विश्व में बहुत कम मात्रा में है रेडियम प्राप्त करने की प्रैक्रिया में धातु को करीब 5,000 विभिन परिस्थितियों में आदूनिक मशीनों में डाला जाता है रेडियम निर्माण में करीब 6 महिने का समय लग जाता है घडियों में प्रियोग के जाने वाला रेडियम पूर्ण रूप से शुद्ध नहीं होता कहा जाता है कि सुई की नौक जितना शुद्ध रेडियम घडियों के करोडों डायलों के लिए काफी है देश विदेश के कई नगरों में रेडियम चिकित साले स्थापित हो चुके है तो ये थी रेडियो एक्टिवताथ रेडियम के विशह में कुछ जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजेगा ऐसी आने को जानकारी आपाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा थैंक्यू पूर वाचिंग